सिमरन जी, स्वागत है आपका।
नमस्ते मैम।
नमस्कार मैम, कैसी हैं आप?
अच्छे हैं मैम, और डॉक्टर साहब को भी नमस्ते।
सिमरन जी स्वागत, जय हिंद। बहुत दिन बाद जुड़ते हैं अब आप।
हाँ, ये मेरी बच्ची के प्रॉब्लम आ खड़ी हुई है, उसकी उम्र है डॉक्टर साहब इक्कीस साल,
हम्म हम्म हम्म
हम्म
और उसको यह है डॉक्टर साहब करीब पंद्रह बीस दिन से उस कमर में और पेट में दर्द रह रहा है, और एक दो घंटा पढ़ने बैठती, एक घंटा बैठती फिर दर्द होने लगेगा, तो मतलब बहुत उस दर्द से परेशान है डॉक्टर साहब, कुछ राह दिखाइए।
पेट में भी दर्द है?
क्या डॉक्टर साहब?
पेट में और कमर में?
तो कमर में डॉक्टर साहब, कमर में और एड़ी में, पंजे की एड़ी में भी।
एडी में, ठीक है।
अच्छा अच्छा ठीक।
हाँ डॉक्टर साहब।
सिमरन जी आपको तो पता है, बल्कि आपके पास रखा भी होगा गोंद सियाह। गोंद सियाह दीजिए आधा आधा ग्राम दो बार, खाने के बाद दूध से देना है, बच्ची अगर दूध पीती है तो। बस कुछ खुराकें देंगे तो भगवान उस बच्ची को बहुत जल्द अच्छा कर सकता है। यंग बच्चे बहुत जल्दी ठीक होते हैं, हम भी खुश हो जाते हैं कि दस पाँच खुराक खाई, भगवान ने फ़ायदा दे दिया, नाम हमारा हो जाता है, भगवान ही फ़ायदा देता है। आपके पास होगा गोंद सियाह, नहीं तो फौरी तौर पर मंगा के उसको दें, बच्ची का अच्छा होना मुमकिन है।
रमेश जी, स्वागत है आपका।
हम ये आपको तो सबसे पहले नमस्कार कर रहे हैं।
हम भी आपको आदाब करते हैं, आपका स्वागत करते हैं, आपको जय हिंद बोलते हैं।
सर हम ये कह रहे हैं कि मतलब हमारे परिवार को जो है से दर्द जो है से घूम घूम के पूरे शरीर में होता है,
हम्म
हम्म।
तो उसके लिए जो है से मतलब क्या उपाय आप बताइए।
और देखिए हमारा प्रोग्राम ही ज़्यादातर दर्द पे ही चलता है। वैसे तो सभी लोग फ़ोन करते हैं, लेकिन जब से मैं ये टेलीविज़न पर आता हूँ या उससे पहले, लोग मुझे दर्द के नाम से ही जानते हैं। दर्द हो कैसा भी, जोड़ों का, हड्डियों का, घुटनों का, कमर का, दुनिया की सबसे बेहतरीन रॉ मटेरियल कच्ची दवा जिसे गोंद सियाह कहते हैं। मेरे अनुभव में इससे बेहतर पूरी दुनिया में कोई दवा नहीं, अगर असली मिल जाए तो। देखिए दुकानदार बैठे हुए हैं धोखा देने के लिए, वो इसकी जगह एलवा दे देते हैं, ये एलवा नहीं है। और एलवे को ही कभी शिलाजीत बोल देते हैं, कभी एलवे को काला गोंद बोल देते हैं, कभी उससे मिलती जुलती चीज़ दे देते हैं, लेकिन गोंद स्याह अलग दवा है, एक गोंद है।
जो भगवान की दया से इतना ताकतवर है कि किसी के कहीं भी दर्द हो, जोड़ों में हो, कमर में हो, पिंडलियों में हो, नसों में हो, हाथों में हो, मोढ़ों में हो, चाहे वो कितना ही घूमता हो, दर्द इसे घूमने नहीं देता। तो गोंद सियाह असली ले लें आप, इसे बेशुमार लोग नकली बेच रहे हैं, आपकी जिम्मेदारी असली लेना। आधा ग्राम बस सुबह नाश्ते के बाद दिया करें और आधा ग्राम रात को खाने के बाद। पानी से दें या दूध से दें, बस काफ़ी है। ये सौ ग्राम भी अगर असली मिल गया तो आपको, परिवार को फ़ायदा होना मुमकिन है। आप इसे इस्तेमाल करें, फ़ायदा उठाएं।
मोहम्मद तस्लीम, स्वागत है आपका।
हकीम साहब, मेरे को परेशानी है। मैं तीन चार दिन से ट्राई कर रहा हूँ आप लोगों को, तो कॉल नहीं लग पा रही थी हमारी।
हम्म हम्म
जी जी फरमाइए।
परेशानी है कि हकीम साहब, हम लोग ड्राइवरी करते हैं, बड़ी गाड़ी चलाते हैं।
हम्म
हम्म हम्म
जी, घोड़ा चलाते हैं। तो उसमें एक तो हकीम साहब मेरे को थकावट बहुत ज़्यादा हो जाती है।
हम्म
मतलब जैसे गाड़ी चलाता हूँ मैं, पाँच चार घंटे गाड़ी चला लेता हूँ तो एकदम पूरी हिम्मत टूट जाती है।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि मेरे को घर आने के बाद एक तो हमारे मुंह से मतलब सुबह के बस से सुबह के टाइम बस से मुंह थोड़ा थोड़ा मतलब ये ऐसे नहीं कि मतलब क्लियर एकदम फोन आता है बिल्कुल, मतलब जब कुल्ला करते हैं ना तो मुंह से थोड़ा सा हल्का सा दाग दाग सा आता है खून का बस से मुंह।
हम्म।
और पूरे दिन बस ये दिल करता है कि लेटा रहे लेटा रहे, कुछ भी मत कर, ऐसा मतलब एकदम आलकस रहता है, पूरा शरीर टूटा हुआ रहता है।
उम्र कितनी है आपकी?
जी, उम्र थर्टी वन है।
ये उम्र तो आपकी ऐसी नहीं है कि इसमें इतनी थकावट होनी चाहिए, लेकिन आपका काम काफ़ी मेहनत का और जिम्मेदारी का है। तो दो चीज़ें चेक करा लें आप, एक तो ब्लड प्रेशर और एक डायबिटीज़। हो सकता है आपका ब्लड प्रेशर कम हो, और बुरा नहीं मानना, आप सोचेंगे कि इतनी कम उम्र में मैं डायबिटीज़ का चेकअप कराने को कह रहा हूँ। ये दो चीज़ें चेकअप कराएं, जिसमें परेशानी हो उसका इलाज करें। और ऐसे कोई वैसे ख़तरे वाली बात नहीं है, लेकिन कभी कभी हम अपनी उम्र की मुनासबत से ये तय नहीं कर पाते कि हमें क्या मर्ज़ होगा। बी पी अगर लो हो तो भी ये हालत होती है, अगर डायबिटीज़ हुआ चाहती है तब भी ये हालत होती है, वरना इस उम्र में तो आदमी बिल्कुल यंग होता है। ज़रूर टेस्ट कराएं, अपने डॉक्टर से ही करा लें, और फिर आप उसके बाद जो बीमारी निकले उसका इलाज करें। फ़िलहाल आप एक दिन में पांच बार गर्म पानी पिया करें। ये बुरा तो आपको बहुत लगेगा, यानी अगर रोज़ा रख रहे हैं तो फिर ऐसे औकात में लें जब रोज़ा नहीं हो, इससे भी आपको बहुत एनर्जी आना मुमकिन है।
सिया हमारे साथ, स्वागत है आपका।
हेलो मैम जी।
जी।
मैम जी, मेरे दादी की उम्र ना पैंसठ साल की है।
हम्म
तो ना मेरे दादी की ना घुटनों में बड़ा दर्द रहता है, कमर मोढों में, बी पी की दवाई भी खाते हैं। तो मतलब कैसे वो मतलब ठीक हो सकता है, आप जरा बताएंगे हमें?
हम्म हम्म
देखिए, दादी और नानी का बड़ा अजीम रिश्ता है और यकीनन आप दादी से ज़्यादा नानी से जुड़ी होंगी। नानी की मोहब्बत भी अजीब है, और उनसे पूछिए जिनके नानी नहीं है, बहुत बहुत अजीब मोहब्बत है। तो देखिए, दादी को दर्द हो या नानी को या नाना को या दादा को, किसी को भी दर्द हो घुटनों में, बहुत अच्छी दवा, दुनिया की सबसे बेहतरीन रॉ मटेरियल, कच्ची दवा, और वो क्या है? गोंद स्याह। स्याह मतलब काला, गोंद तो आप जानते हैं गम को कहते हैं, गोंद स्याह असली लेना, नकली बहुत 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 नकली बेचते हैं दुकानदार। असली गोंद स्याह बस सौ ग्राम लेना काफ़ी है। इसको, ये रॉ मटेरियल कच्ची दवा, इसको पाउडर बना के रख लीजिए। और आपके किचन में धनिया है ना, आधा आधा चम्मच धनिया और आधा ग्राम गोंद स्याह, यानी दो चुटकी गोंद स्याह, आधा चम्मच धनिया आपके किचन में जो मौजूद है, दिन में दो बार खाने के बाद दूध या पानी से दीजिए। ये सौ ग्राम भी असली मिल गया तो इसकी ये शान है, असली मिलना चाहिए। इसकी ये शान है कि ये खुद के ख़त्म होने से पहले, सौ ग्राम ख़त्म होने से पहले इंसान को रोग मुक्त करने की शक्ति रखता है।
स्वागत है आपका। आपका सवाल?
जी, हमारी घरवाली के पेट में गैस जैसी बनती है।
उम्र कितनी है उनकी
उम्र उनकी है पचास।
और ये परेशानी कब से है?
ये परेशानी उनको करीब हो गया एक दो साल से हो गया।
अगर आपने कभी जांच नहीं कराई हो जांच में भी वो सोनोग्राफी कराते हैं। जब इतना वक्त हो जाए किसी परेशानी को, वो भी पेट की परेशानी, तो हमें सोनोग्राफी करानी चाहिए। यानी पूरा आ, अंदर से जांच होती है, बाहर से वो एक चीज़ लगाते हैं ना, वो अंदर का सब दिखता है टीवी में, उसे सोनोग्राफी कहते हैं। तो इतना पुराना रोग है तो जांच भी होनी चाहिए, नहीं कराई है तो करा लें। और एक नुस्खा बड़ा अच्छा, बड़ा कामयाब। ऐसे रोगियों को अक्सर जो इतना लंबा अरसा हो जाता है तो अक्सर उनको पित्ते में पथरी भी हो जाती है। कई रोगी ऐसे थे जिनको ये प्रॉब्लम थी, तो मैंने जांच करवाई तो पथरी निकली, तो वो जांच कराएं। और नुस्खा मैं बता देता हूँ, फिर पता नहीं आपका फ़ोन मिले नहीं मिले, कि सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी का दाना। एक बार और बोलता हूँ, आप लिख लें। सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी का दाना, ये छह चीज़ें पाउडर बनाकर रख लें, चूरन बनाकर रख लें। और एक आता है नमक जैतून, नमक जैतून अलग से सौ ग्राम लेकर रख लें। ये असली लेना, ये नकली बहुत मिलता है। एक चुटकी नमक जैतून पानी में डालें और ये छह चीज़ों का पाउडर एक चम्मच खा के नमक जैतून का पानी पी लें। ये आपको दस बारह रोगों से मुक्ति दिलाता है। एसिडिटी, कब्ज़, बवासीर, इन्फेक्शन, वरम, जो स्वेलिंग आ जाती है पेट में, लीवर पे भी अक्सर स्वेलिंग आ जाती है, किडनी में आ जाती है। तो एसिडिटी, कब्ज़, वरम, स्वेलिंग और बवासीर, लीवर की वजह से अगर ऐसा होता है तो लीवर के लिए, किडनी की बड़ी अच्छी सफाई करता है और स्किन रोगों के लिए बहुत अच्छा है। ये पूरे पेट के निज़ाम के लिए, सिस्टम के लिए है। जहाँ जो परेशानी होगी उसको निकालने की ताकत रखता है।